करन वीर बोरा दिपिका ककड के साथ एक बड़ी गेम खेल गए और दिपिका ककड को समझ भी नहीं आया अगर आपने गौर किया होगा तो बीते एपिसोड में दिपिका ककड पर लगे थे करन के साथ पार्शल होने के आरोप वहीं आप लोगों को बता दे कि दिपिका ककड जो की करन वीर बोरा को कैप्टेंसी की कंडेंडर्शिप तक लेकर आई उन्हें करन ने एक बार भी थांक्यू तक नहीं कहा बलकि जब सल्मान दिपिका को लतार लगा रहे थे तब करन को दिपिका का साथ देना चाहिए था ये कहना चाहिए था कि दिपिका पार्शल नहीं थी उल्टा करन ने ही दिपिका ककड का नाम टॉर्चर रूम के लिए ले दिया भै ये तो दोस्ती नहीं है ये तो आप जबरदस्ती अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हो लेकिन करन यहां हम अर्शी खान का तकिया कलाम इस्त तरीके से आपने पेबैक नहीं किया, आपकी वच्छा से दिपिका को टॉर्चर रूम में जाना पड़ा और आपने ही टॉर्चर रूम में दिपिका को भेजने के लिए उनका नाम लिया, बहुत गलत बात है, पाइनल कार एंटिटेन्मेंट डिस्क